waqf board संशोधन बिल पर बनी जेपीसी की मीटिंग में आज जमकर हंगामा हुआ। बैठक में TMC और BJP के सांसदों में झड़प हो गई। इस दौरान TMC के सांसद कल्याण बनर्जी घायल हो गए। सूत्रों के मुताबिक चर्चा के दौरान कल्याण बनर्जी और BJP के सांसद अभिजीत गांगुली में गर्मागर्म बहस हुई। इस दौरान कल्याण बनर्जी ने अपनी टेबल पर रखी पानी की बोतल को गुस्से में पटका और बोतल टूटने से उनके हाथ में चोट लग गई। बाद में असदुद्दीन ओवैसी और संजय सिंह उनको बाहर लेकर आए। आज मीटिंग के दौरान कल्याण बनर्जी का जो व्यवहार रहा, उसे देखते हुए जेपीसी की बैठक से एक दिन के लिए उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। भारत के साथ सीमा विवाद पर समझौते की पुष्टि आज चीन ने भी कर दी है। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता लिन जियान ने बताया कि दोनों देशों के बीच राजनयिक और सैन्य चैनलों के जरिए लगातार बातचीत हो रही थी। अब इस पर सहमति बन गई है। चीन इस समझौते को लागू करने के लिए भारत के साथ मिलकर काम करेगा, लेकिन चीनी विदेश मंत्रालय ने समझौते को लेकर बहुत ज्यादा डिटेल शेयर नहीं की। भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में चार साल से जारी सैन्य गतिरोध का खत्म होना एक बड़ा कदम माना जा रहा है। यह समझौता डेपसांग और डेमचौक क्षेत्रों में गश्त से जुड़ा हुआ था। ब्रिक्स मीटिंग के साइडलाइन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब से थोड़ी देर बाद रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ मुलाकात होनी है। चार महीने में यह दूसरा मौका है जब मोदी और पुतिन की मीटिंग होगी। रूस के कजान शहर में आज से ही ब्रिक्स की बैठक भी शुरू हो रही है। इस मीटिंग के दौरान डी डॉलराइजेशन यानी डॉलर के प्रभुत्व को कम करने के तरीकों पर बातचीत होगी। ब्रिक्स देश चाहते हैं कि इस संगठन में शामिल देशों के बीच ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के लिए एक डिजिटल करेंसी बनाई जाए। इसके अलावा ब्रिक्स मीटिंग में इस बात पर भी चर्चा होगी कि डीपीआई या यूपीआई को कैसे ज्यादा व्यापक रूप से स्वीकार्य बनाया जा सके। BJP के संस्थापक सदस्यों में से एक लालकृष्ण आडवाणी को आज फिर पार्टी की सदस्यता दिलाई गई। BJP के नेता अरुण सिंह, विनोद तावड़े और डी पुरंदेश्वरी आज आडवाणी के घर पहुंचे और उन्हें BJP की औपचारिक सदस्यता की स्लिप सौंपी। दो सितंबर से BJP ने पार्टी की सदस्यता का अभियान चलाया था और सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी ने पार्टी की मेंबरशिप ली। आडवाणी BJP के उन नेताओं में हैं जिन्होंने अप्रैल 1980 में पार्टी की स्थापना की थी और आज लगातार तीसरी बार मोदी BJP को सत्ता में लाने में कामयाब रहे।